Welcome back everyone. In this video we are going to practice 250 grammar word list. So watch the video till the end and like this video, share this video and subscribe this channel. So let's start video. तो स्टूडेंट्स आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपका फर्स्ट वर्ड है फ्रॉम वेयर, कहाँ से, फ्रॉम वेयर कहाँ से। अबाउट हुम जिसके बारे में, अबाउट हुम जिसके बारे में। विद हुम किसके साथ, विद हुम किसके, विद किससे। फॉर विच जिसके लिए, फॉर विच जिसके लिए। बाय विच जिसके द्वारा, बाय विच जिसके द्वारा। आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड देख लेंगे क्या है आपका। इन विच मतलब है जिसमें, इन विच जिसमें। टू वर्ड्स हुम किसके प्रति, टू वर्ड्स हुम किसके प्रति। बाय हुम किसके द्वारा, बाय हुम किसके द्वारा। एट व्हाट टाइम किस समय, एट व्हाट टाइम किस समय। एट व्हाट वे किस तरह से, एट व्हाट वे किस तरह से। हाउ फार कितनी दूर, हाउ फार कितनी दूर। आइए देखिए नेक्स्ट वर्ड। हाउ गुड कितना अच्छा है, हाउ गुड कितना अच्छा है। नेक्स्ट है आपका फोर्टीन। हाउ लॉन्ग कितनी देर, हाउ लॉन्ग कितनी देर। फिफ्टीन स्टूडेंट्स आपका फिफ्टीन वर्ड है हाउ सून कितनी जल्दी, हाउ सून कितनी जल्दी। सिक्सटीन वर्ड है व्हाट एल्स, व्हाट एल्स और क्या, व्हाट एल्स और क्या। व्हाट की हिंदी हो जाती है आपकी क्या, एल्स के लिए आपको और का यूज़ करना होता है। वहीं बात करें सेवनटीन वर्ड की, सिंस वैन कब से, तो सिंस की जो हिंदी है वो से रह जाती है और वैन की हिंदी हो जाती है कब। आइए एटीन वर्ड है आपका फ्रॉम वैन कब से, तो फ्रॉम की हिंदी हो जाती है आपकी से, वैन की हिंदी हो जाती है अब, तो फ्रॉम वैन कब से। नेक्स्ट वर्ड है आपका फॉर हाउ लॉन्ग कितनी देर के लिए, फॉर हाउ लॉन्ग कितनी देर के लिए। ट्वेंटी वर्ड है आपका फ्रॉम वेयर कहाँ से, फ्रॉम वेयर कहाँ से, तो फ्रॉम की हिंदी हो जाती है आपकी से, वेयर की हिंदी हो जाती है आपकी कहाँ। नेक्स्ट वर्ड है आपका ट्वेंटी वन फॉर व्हाट किस लिए, फॉर व्हाट किस लिए। ट्वेंटी टू वर्ड है आपका व्हाट फॉर किस लिए, व्हाट फॉर किस लिए। ट्वेंटी थ्री वर्ड है अंटिल वैन जब तक, अंटिल वैन जब तक। ट्वेंटी फोर वर्ड है आपका इन व्हाट वे किस तरह से, इन व्हाट वे किस तरह से। ट्वेंटी फाइव वर्ड है आपका वॉट एवर जो कुछ भी, वॉट एवर जो कुछ भी। ट्वेंटी।
तो स्टूडेंट्स आपका ट्वेंटी सिक्स वर्ड है व्हाट सो एवर, आखिर ऐसा क्या। व्हाट सो एवर आखिर ऐसा क्या। ट्वेंटी सेवन वर्ड है आपका व्हाट टाइप ऑफ, किस प्रकार का। व्हाट टाइप ऑफ किस प्रकार का। ट्वेंटी एट वर्ड है आपका व्हेन एवर, जब कभी भी। व्हेन एवर जब कभी भी। ट्वेंटी नाइन है आपका व्हेन सो एवर, जब कभी ऐसा होगा। व्हेन सो एवर जब कभी ऐसा होगा। थर्टी वर्ड है आपका वेंस जहाँ से, वेंस जहाँ से। थर्टी वन है आपका वेर एज जबकि, वेयर एज जबकि। थर्टी टू है आपका वेयर इन जिसमें, वेयर इन जिसमें। थर्टी थ्री है आपका विच एवर जो भी, विच एवर जो भी। नेक्स्ट वर्ड थर्टी फोर है आपका विच टाइप किस प्रकार का, विच टाइप किस प्रकार का। थर्टी फाइव वर्ड है आपका हू एवर जो कोई भी, हू एवर जो कोई भी। थर्टी सिक्स है हुज एवर जो कोई भी, हुज एवर जो कोई भी। थर्टी सेवन वर्ड है वाई सो ऐसा किस लिए, वाई सो ऐसा किस लिए। थर्टी एट है आपका हु कौन, हु कौन। थर्टी नाइन वर्ड है आपका हुम किसको, हुम किसको। फोर्टी वर्ड है आपका वॉट क्या, वॉट क्या। फोर्टी वन हुज किसका, हुज किसका। नेक्स्ट है आपका फोर्टी टू वर्ड विच कौन, विच कौन। फोर्टी थ्री वेयर कहाँ, वेयर कहाँ। फोर्टी फोर वैन कब, वैन कब। फोर्टी फाइव वर्ड है आपका वाई क्यों, वाई क्यों। फोर्टी सिक्स है हाउ कैसे, हाउ कैसे। फोर्टी सेवन वर्ड है हाउ मैनी कितने, हाउ मैनी कितने। फोर्टी एट वर्ड है आपका हाउ मच कितना, हाउ मच कितना। फोर्टी नाइन है आपका हाउ फार कितनी दूर, हाउ फार कितनी दूर। नेक्स्ट वर्ड है आपका हाउ लॉन्ग कितनी देर। फिफ्टी वर्ड है आपका हाउ लॉन्ग कितनी देर। फिफ्टी वन हाउ ऑफन कितनी बार, हाउ ऑफन कितनी बार। वाई एल्स और क्यों, वाई एल्स और क्यों। वाई की हिंदी आपकी हो जाती है क्यों, एल्स के लिए आपने यूज़ किया है और। हु एल्स और कौन, तो हु की हिंदी हो जाती है कौन, एल्स के लिए यूज़ करेंगे और। व्हाट एल्स, व्हाट की हिंदी हो जाएगी क्या, एल्स के लिए और का यूज़ करेंगे। हाउ एल्स और कैसे, हाउ एल्स और कैसे, तो हाउ की हिंदी हो जाएगी कैसे, एल्स के लिए आपको और का यूज़ करना है। वेयर एल्स कहाँ, वेयर की हिंदी हो जाएगी आपकी कहाँ। वैन एल्स और कब, वैन की हिंदी हो जाएगी आपकी कब, और एल्स के लिए आपको और का यूज़ करना है। नेक्स्ट वर्ड है आपका फिफ्टी एट है आपका समथिंग एल्स कुछ और, समथिंग एल्स कुछ और, तो समथिंग की हिंदी हो जाएगी कुछ, एल्स के लिए और का यूज़ करना है। एनीथिंग एल्स और कुछ, एनीथिंग एल्स और कुछ, तो एनीथिंग की हिंदी भी आपकी कुछ हो जाएगी और एल्स की हिंदी हो जाएगी आपकी और। नथिंग एल्स और कुछ नहीं, नथिंग एल्स और कुछ नहीं, तो नथिंग की हिंदी हो जाएगी कुछ नहीं, एल्स की हिंदी हो जाएगी और। आ, तो ये थे आपके ग्रामर वर्ड लिस्ट। आइए अब देखते हैं इंपॉर्टेंट प्रोनाउन लिस्ट क्या है आपकी। इंपॉर्टेंट प्रोनाउन लिस्ट, तो ये आपका सिक्सटी वन वर्ड है आई, आई की हिंदी हो जाती है मैं। सिक्सटी टू वर्ड है आपका वी, वी की हिंदी हो जाती है हम। सिक्सटी थ्री है आपका यू, यू की हिंदी हो जाएगी आप। सिक्सटी फोर वर्ड है आपका दे, दे की हिंदी हो जाएगी वे, दे वे। सिक्सटी फाइव वर्ड है आपका ही, ही का मतलब होता है वह, और ये पुरुष के लिए इस्तेमाल होता है, मतलब बॉयज़ के लिए इस्तेमाल होता है। सिक्सटी सिक्स वर्ड है आपका शी, मतलब वह, मतलब ही और शी के मतलब सेम रहने वाले हैं, बट उनका यूज़ अलग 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 रहने वाला है। ही का यूज़ बॉयज़ के लिए, शी का यूज़ गर्ल्स के लिए। तो स्त्री के लिए सिक्सटी सेवन वर्ड है आपका इट, इट की हिंदी हो जाती है यह। तो ये थे आपके वर्ड्स जो कि फिफ्टी एट टू सिक्सटी सेवन थे। आई होप आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा। वीडियो समझ में आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड देख लीजिए आपका क्या रहने वाला है, दिस। सिक्सटी एट वर्ड है आपका दिस, दिस का मतलब हो जाता है यह है। सिक्सटी नाइन का मतलब होता, सिक्सटी नाइन वर्ड है आपका दैट, दैट का मतलब वह है। सेवेंटी वन है आपका दीस, दीस का मतलब इन। सेवेंटी वन है आपका दोज, दोज का मतलब वे। सेवेंटी टू दोज वे, यहाँ पे रिपीट हो गया है, रिपीटेशन हो गई है, बट मीनिंग वही है, दोज का मतलब वे। सेवेंटी थ्री वर्ड है आपका वन, वन का मतलब होता है एक। सेवेंटी फोर है वंस, मतलब किसी का। सेवेंटी फाइव है एनीबडी, कोई भी, एनीबडी कोई भी। नेक्स्ट वर्ड है आपका सेवेंटी सिक्स समबडी, कोई व्यक्ति, समबडी कोई व्यक्ति। सेवेंटी सेवन है नोबडी, कोई नहीं, नोबडी कोई नहीं। सेवेंटी एट है एनी टाइम, किसी भी समय, एनी टाइम किसी भी समय। सेवेंटी नाइन है एनीथिंग, कुछ भी, एनीथिंग कुछ भी। एटी वर्ड है आपका समथिंग, कभी कभी, समटाइम्स, सॉरी समथिंग नहीं है, समटाइम्स कभी कभी। एटी वन है आपका समथिंग कुछ, समथिंग कुछ। एटी टू वर्ड है आपका नन, कोई नहीं, नन कोई नहीं। एटी थ्री वर्ड है आपका नो वन, किसी को भी नहीं, किसी को भी नहीं। नेक्स्ट वर्ड है आपका ऑल, ऑल का मतलब होता है सब, ऑल, ऑल का मतलब होता है सब। एटी फाइव वर्ड है आपका सम, कुछ, सम कुछ। एटी सिक्स वर्ड है आपका एवरीबडी हर कोई, एवरीबडी हर कोई। एटी सेवन है आपका हर सेल्फ स्वयं, हर सेल्फ स्वयं। नेक्स्ट है आपका important adjective list quantity, important adjective list quantity. तो ये था आपका वर्ड। एटी एट है आपका अबंडेंट मतलब प्रचुर, अबंडेंट प्रचुर। एटी नाइन है आपका इम्पिटी खाली, इम्पिटी खाली। नाइन्टी वर्ड है आपका फ्यू मतलब कुछ, फ्यू का मतलब होता है कुछ। तो ये थे आपके one to ninety words. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड देख लीजिए क्या रहने वाला है आपका। नेक्स्ट वर्ड है नाइन्टी वन आपका फुल, फुल मतलब भरा हुआ, फुल भरा हुआ। नाइन्टी टू है आपका लाइट, लाइट मतलब होता है रोशनी। नाइन्टी थ्री है आपका मैनी अनेक, मैनी अनेक। नाइन्टी फोर है आपका हैवी भारी, हैवी भारी। नाइन्टी फाइव है आपका स्प्रेज विरल, स्प्रेज विरल। नाइन्टी सिक्स है आपका साउंड आवाज, साउंड आवाज। नाइन्टी सेवन है आपका डिफेंडिंग प्रतिवाद करना, डिफेंडिंग प्रतिवाद करना। नाइन्टी एट वर्ड है आपका लाउड, लाउड ऊंचा स्वर। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो स्टूडेंट्स आपका नाइन्टी नाइन वर्ड है नॉइजी, नॉइजी मतलब कोलाहल युक्त, नॉइजी कोलाहल युक्त। हंड्रेड वर्ड है आपका क्वाइट शांत, क्वाइट शांत। हंड्रेड वन हंड्रेड वन आपका वर्ड है मिलोडिक मतलब मधुर, मिलोडिक मधुर। वन हंड्रेड टू वर्ड है आपका स्क्रीचिंग रोते, स्क्रीचिंग रोते। वन हंड्रेड थ्री वर्ड है आपका थंडरिंग गरज, गरज गर्जनदार मतलब जैसे बादल गरजते हैं तो उसके लिए आपको थंडरिंग वर्ड यूज करना है गरजने के लिए, गर्जनदार। वन हंड्रेड फोर वर्ड है आपका वॉइसलेस, वॉइसलेस मतलब मौन, वॉइसलेस मतलब जिसमें आवाज़ नहीं होती उसे वॉइसलेस कहते हैं या मौन कहते हैं। ठीक है, वन हंड्रेड फाइव वर्ड है आपका विस्परिंग, धीरे धीरे बोलना, विस्परिंग धीरे धीरे बोलना। नेक्स्ट वर्ड है आपका वन हंड्रेड फाइव, ये वर्ड किससे रिलेटेड है? टे, टेस्ट एंड टच से रिलेटेड है, किससे? स्वाद से और छूने से रिलेटेड है। तो आइए देखते हैं कौन कौन से वर्ड है। तो वन हंड्रेड सिक्स वर्ड है आपका बिटर, बिटर का मतलब होता है कड़वा। वन हंड्रेड सेवन वर्ड है डिलीशियस, स्वादिष्ट। वन हंड्रेड एट वर्ड है आपका फ्रेश, ताज़ा, फ्रेश ताज़ा। ये यहाँ पे कुछ भी नहीं है, गर्म का आपको यहाँ पे यूज़ नहीं करना, ये हमने यहाँ पे आपको टाइपिंग में ये यहाँ पे शो हो गया, बट यहाँ पे फ्रेश के लिए सिर्फ ताज़ा है, गर्म नहीं है। वहीं पे आपका वन हंड्रेड नाइन वर्ड है ग्रीसी, चिकनी, ग्रीजी चिकनी। 110 वर्ड है हॉट, गर्म, हॉट गर्म। 111 है आइसी, ठंडा, आइसी ठंडा। आइए देखिए नेक्स्ट वर्ड क्या है आपका टेस्ट एंड टच से रिलेटेड। तो 112 वर्ड है आपका जूसी, रसदार, जूसी रसदार। 113 वर्ड है आपका लूज, ढीला, लूज ढीला। 114 वर्ड है आपका मेल्टेड, पिघला हुआ, मेल्टेड पिघला हुआ। वहीं पे आपका 115 वर्ड है न्यूट्रियस, सॉरी न्यूट्रियस पौष्टिक, न्यूट्रियस पौष्टिक। वहीं पे आपका 160 वर्ड, 16 वर्ड है प्रिंकली, प्रिंकली मतलब कांटेदार, प्रिंकली कांटेदार। 117 वर्ड है आपका रेनी, बरसाती, रेनी बरसाती। 118 वर्ड है आपका रोटन, सड़ा हुआ, रोटन सड़ा हुआ। 190 वर्ड है आपका सॉल्टी, नमकीन, सॉल्टी नमकीन। सॉल्ट का मतलब होता है नमक, वही बात करें अगर सॉल्टी की तो वो आपका वर्ड थोड़ा चेंज हो जाता है, वर्ड का फॉर्म थोड़ा चेंज हो जाता है, सॉल्ट का सॉल्टी हो जाएगा तो नमक का नमकीन बन जाएगा। स्टूडेंट्स आपका नेक्स्ट वर्ड है अपीयरेंस। अपीयरेंस मतलब होता है उपस्थिति। आइए देखते हैं 128 वर्ड क्या कहता है आपका अडोरेबल, प्यारा, अडोरेबल प्यारा। 129 वर्ड है आपका अलर्ट, चेतावनी, अलर्ट चेतावनी। 130 वर्ड है आपका ब्यूटीफुल, सुंदर, ब्यूटीफुल सुंदर। 131 वर्ड है आपका ब्लॉन्ड मतलब गोरा, ब्ल सॉरी ब्लॉन्ड गोरा। 132 वर्ड है आपका ब्लूडी मतलब रक्त रंजित, ब्लूडी रक्त रंजित। 133 वर्ड है आपका ब्लशिंग, ललित, ब्लशिंग ललित या शर्मिला कह सकते हैं। 134 वर्ड है आपका ब्राइट मतलब चमकदार या चमकीला, ब्राइट चमकदार या चमकीला। देख लीजिए नेक्स्ट वर्ड आपका क्या है, 130 वर्ड क्या वर्ड कह रहा है आपका, 130 वर्ड वर्ड है आपका 135 है क्लीन। क्लीन को बोलते हैं हिंदी में साफ, क्लीन, क्लीन मतलब होता है साफ। 136 वर्ड है आपका क्लाउडी, बादलों से घिरा हुआ। क्लाउड मतलब होता है बादल, अगर वहीं पे क्लाउडी आ जाता है तो क्लाउडी का मतलब हो जाता है बादलों से घिरा हुआ। 137 वर्ड है आपका कलरफुल, रंगीन। कलर की बात करें तो वो रंग होता है और कलरफुल की बात करें तो वो आपका रंगीन बन जाता है। वहीं पे आपका 138 वर्ड है क्राउड। क्राउड का मतलब होता है भीड़, जहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठा हो जाते हैं वहाँ पे उस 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 सिचुएशन को आप क्राउड कहेंगे, तो उसको हिंदी में भीड़ भी कहेंगे। 139 वर्ड है आपका क्यूट मतलब प्यारा। क्यूट उसे कहते हैं जो देखते ही आपको बहुत ही प्यारा लगे, तो उसे क्यूट कहते हैं इंग्लिश में। One hundred thirty, one hundred forty word है आपका डार्क। डार्क मतलब होता है अंधेरा, मतलब जहाँ पे कुछ आपको दिखाई ना दे उस सिचुएशन को आपको डार्क कहना है और उसका हिंदी में मतलब होता है अंधेरा। 141 वर्ड है आपका डल मतलब उदासीन। डल उदासीन मतलब जैसे कि उदास, डल का मतलब होता है उदास, ठीक है। 142 वर्ड है फैंसी। फैंसी का हिंदी में मतलब बन जाता है आपका कल्पना। फैंसी, फैंसी का मतलब हो जाता है कल्पना। देख लीजिए आपका नेक्स्ट वर्ड क्या है। नेक्स्ट वर्ड है आपका फिल्थी। फिल्थी मतलब गंदा। 143 वर्ड है आपका फिल्थी मतलब गंदा। 144 वर्ड है आपका ग्लैमरस। ग्लैमरस मतलब आकर्षक, जो अपने आ-, जो आपको अट्रैक्टिव करे उसको कहते हैं ग्लैमरस, उसका हिंदी में मतलब रह जाता है आकर्षक। 145 वर्ड है आपका ग्लीमिंग। ग्लीमिंग का मतलब होता है चमचमाती। ग्लीमिंग, ग्लीमिंग का मतलब होता है चमचमाती। वहीं पे आपका 146 वर्ड है लाइट। लाइट का मतलब होता है रोशनी। लाइट, लाइट का मतलब होता है स्टूडेंट्स आपका 147 वर्ड है मिस्टी मतलब धुंधला। अब मिस्टी किस सिचुएशन में कह सकते हैं, जब आप लोग देखेंगे कि ठंड में सुबह के समय पे जो कोहरा होता है, वाइट वाइट होता है, उसे आप मिस्टी कह सकते हैं, मतलब धुंधला कह सकते हैं। उस सिचुएशन को आप धुंधला कह सकते हैं, मिस्टी मतलब धुंधला। 148 वर्ड है आपका मडी। मडी मतलब होता है मैला, और मडी का मतलब एक और हो जाता है आपका कीचड़। क्या कह सकते हैं? कीचड़। मडी मतलब होता है कीचड़। वहीं पे आपका 49 वर्ड है प्लेन। प्लेन का मतलब होता है मैदान। प्लेन, प्लेन का मतलब होता है मैदान। 150 वर्ड है आपका क्वेंट मतलब विचित्र। क्वेंट मतलब विचित्र। क्या मतलब होता है? क्वेंट मतलब विचित्र, जो आपको अजीब सा लगे या देखने में अजीब सा लगे, महसूस अजीब सा हो, वहाँ पे आप वर्ड का यूज करेंगे क्वेंट मतलब विचित्र, अजीब सा। वहीं पे आपका देख लीजिए 151 वर्ड क्या कह रहा है। 151 वर्ड है फील बैड, मतलब जब आपको बुरा लगता है तो आपको किस टाइप के वर्ड यूज करने होते हैं। जब आपको बुरा लगे, ध्यान रखिए, जब आपको बुरा लगे तो आपको किस टाइप के वर्ड यूज करने हैं, देख लीजिए। 151 वर्ड है आपका अफ्रेड। अफ्रेड का मतलब होता है डरना, मतलब आपको किसी से कोई डर हो या आपको डर लग रहा हो तो उसके लिए आप इंग्लिश में क्या बोलेंगे, अफ्रेड। 152 वर्ड है आपका एंग्री। एंग्री मतलब गुस्सा। अब गुस्सा किस सिचुएशन में आता है, जब या तो आपका किसी ने काम खराब कर दिया हो या आपके साथ किसी ने कुछ गलत व्यवहार किया हो तो आपको एंग्री होना है, मतलब गुस्सा होना है। गुस्सा की जगह पे आपको इंग्लिश में एंग्री वर्ड यूज करना है। ओके, 153 वर्ड देख लीजिए, नाराज। नाराज के लिए क्या इंग्लिश बन जाती है, एनॉयड।
क्या इंग्लिश बन जाएगी? एनॉइड। अब नाराज आप किस सिचुएशन में होंगे कि आपने किसी से कोई काम कहा, उसने आपका उस समय पे काम नहीं किया, तो आप उस जगह पे आपको नाराज यूज़ करना है, और नाराज की इंग्लिश हो जाती है एनॉइड, तो आपको एनॉइड यूज़ करना है जब आपको इंग्लिश के सेंटेंस को क्रिएट करना है। वहीं पे आपका 154 वर्ड देख लीजिए, एनिक्स। एनिक्सिस मतलब चिंतित, एनिक्सिस मतलब चिंतित। 150 चिंतित वैसे कहाँ यूज़ करेंगे? जब आपको कोई कह दे कि अब मैं इस समय पर आऊँगा और वो उस समय पर ना आके बहुत टाइम लगाए तो आपको चिंता होने लग जाती है, तो उस जगह पे आप एनेक्सिस का वर्ड यूज़ कर सकते हैं। वहीं आप लोग देखिए 155 वर्ड क्या है, एरोगेंट, अभिमानी। एरोगेंट के लिए आप बदतमीज भी यूज़ कर सकते हैं हिंदी में, और अभिमानी भी यूज़ कर सकते हैं, या घमंडी भी यूज़ कर सकते हैं। एरोगेंट के एक मीनिंग नहीं है, तीन मीनिंग है, जो कि अभिमानी हो जाएगा, बदतमीज हो जाएगा, घमंडी हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जब भी यूज़ करना है तो इन तीन फॉर्म को आपको ध्यान में रखते हुए कि आप हिंदी में अगर आपसे कोई तीन इस तरीके से वर्ड कह रहा है तो आपको इंग्लिश में आपको किस तरीके से आपको बोलना है, इस चीज़ को आपको बहुत ही क्लियरिटी रखनी है, क्योंकि इंग्लिश में और हिंदी में तीनों के दोनों के मतलब हिंदी में भी कई मतलब होते हैं, इंग्लिश में भी कई मतलब होते हैं। तो आपको यूज़ कहाँ करना है आपको सिर्फ ये सोचना है और ये समझना है, सोचना ही नहीं है, समझना भी और यूज़। आपका नेक्स्ट वर्ड है 150 अशेम्ड। अशेम्ड मतलब होता है शर्मिंदा, अशेम्ड मतलब शर्मिंदा। 157 वर्ड है आपका अफुल मतलब भयंकर। अफुल मतलब भयंकर, कोई भयंकर सा नज़ारा हो या कोई लड़ाई करते हुए भयंकर टाइप से लड़ाई करे तो आपको उस जगह पे अफुल का यूज़ करना है, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है। नेक्स्ट वर्ड है आपका बैड। 158 वर्ड है आपका बैड। बैड की हिंदी हो जाती है खराब। अब कोई भी चीज़ आपका कोई डिस्ट्रॉय कर देता है, तोड़ देता है तो आपको बहुत बुरा लगेगा, तो उसके लिए आपको ख़राब, आपको तो ख़राब लगेगा, लेकिन उसकी हिंदी क्या हो, इंग्लिश क्या हो जाएगी, बैड हो जाएगी। मतलब आपने आपकी किसी चीज़, आपका जैसे किसी ने फ़ोन डिस्ट्रॉय कर दिया तो आपको बैड फील होगा, तो बैड के लिए बुरा, ख़राब भी बोल सकते हैं या बुरा भी कह सकते हैं। 159 वर्ड देख लीजिए, बोर। बोर मतलब, अ, बोर होता है, वैसे तो यहाँ पे बोर्ड यूज़ किया है, मतलब उबा हुआ या ऊब जाना, किसी भी चीज़ से परेशान हो जाना, उसी चीज़ को बार बार पहन के या खा के या बोल के, तो उस चीज़ को बोर कहते हैं। मतलब जो चीज़ बार बार रिपीट हो तो वो चीज़ बोर की फॉर्म में आ जाता है, ठीक है। 160 वर्ड है आपका कंफ्यूज्ड, अस्पष्ट। कंफ्यूज मतलब अस्पष्ट, मतलब कि जब आपसे कोई क्लियरिटी से कोई चीज़ ना कहे, वो आपको घुमा फिरा के घुमा फिरा के बात बोले और कंफ्यूज करता रहे, तो उस जगह पे आपको अस्पष्ट मतलब कंफ्यूज्ड, आप कंफ्यूज होंगे उस जगह पे, ठीक है। नेक्स्ट है one sixty, one hundred sixty one creepy. Creepy का मतलब होता है मुश्किल, क्रिपी, क्रिपी का मतलब होता है मुश्किल। 162 वर्ड है आपका क्रूअल मतलब निर्दयी, क्रूअल मतलब निर्दयी। 163 आपका डेंजरस, खतरनाक, डेंजरस खतरनाक। 164 वर्ड है आपका डिफीटेड। डिफीटेड मतलब हारा हुआ, डिफीटेड मतलब हारा हुआ। 165 वर्ड है आपका डिप्रेस्ड, अवसादग्रस्त, अवसादग्रस्त मतलब डिप्रेस्ड मतलब अवसादग्रस्त। वहीं पे आपका नेक्स्ट वर्ड देखेंगे क्या है आपका नेक्स्ट वर्ड, डिसगस्टिंग मतलब घिनौना। डिसगस्टिंग मतलब घिनौना, हिंदी में मतलब है घिनौना। घिनौने के लिए आपको यूज करना है डिसगस्टिंग, मतलब अगर हमें कोई भी चीज़ गंदी या घिनौनी लग रही है तो हम उसे डिसगस्टिंग कह सकते हैं या डिसगस्ट कह सकते हैं। आप दो तरीके से इसको बोल सकते हैं क्योंकि डिसगस्ट एक वर्ड है और I N G उसमें आपका फॉर्म लगा है, तो डिसगस्टिंग का मतलब हो जाता है घिनौना। वहीं पे आपका नेक्स्ट वर्ड है 167 वर्ड है डिस्टर्ब। डिस्टर्ब मतलब बिंद डाली, बिंद डाली मतलब आपको कोई बार बार परेशान कर रहा है, डिस्टर्ब कर रहा है, आप कुछ काम में फोकस कर रहे हैं, आपको फिर से वो डिस्टर्ब कर देता है या कुछ बोल देता है, तो आपका माइंड क्या है, डिस्टर्ब हो जाता है, तो आप उस जगह पे बिंद डाली बोल सकते हैं। या आपको कोई बार बार तंग कर रहा है, आप ये भी वो जब आपको कोई बार बार तंग कर रहा हो तो आप उस जगह पे भी आपको डिस्टर्ब वर्ड का यूज़ करना है। वहीं पे आपका 168 वर्ड देख लीजिए क्या है, एनवियस मतलब ईर्ष्या। एनवियस मतलब ईर्ष्या। अब ईर्ष्या क्या चीज़ होती है? ईर्ष्या का मतलब होता है चिढ़ना। ईर्ष्या, ईर्ष्या का मतलब होता है चिढ़ना, चिढ़ना, जलना, मतलब एक दूसरे को देख के बर्दाश्त ना करना, उस जगह पे आपको यूज करना होता है ईर्ष्या। और ईर्ष्या की इंग्लिश हो जाती है एनवियस, ठीक है। 169 वर्ड देख लीजिए क्या है, एविल। एविल का मतलब होता है बुराई या नज़र। नज़र भी आप लोग कह सकते हैं या एविल कह सकते हैं या बुराई कह सकते हैं। मतलब एविल की बात करें तो एविल के मीनिंग कितने हैं, दो मीनिंग है, बुराई और नज़र। एविल के कितने मीनिंग है स्टूडेंट्स, बुराई और नज़र। वहीं पे आपका नेक्स्ट वर्ड है 170 फियर्स मतलब भयंकर। अभी आपने देखा था हमने भयंकर के लिए डेंजरस भी यूज़ किया था, ठीक है, खतरनाक यूज़ किया था, सॉरी खतरनाक यूज़ किया था डेंजरस के लिए। फियर्स के लिए भयंकर यूज़ किया है, फियर्स के लिए क्या यूज़ किया, भयंकर। 171 वर्ड है आपका फुलिश, मूर्ख या जिसको समझ में कोई चीज़ ना आए, बार बार उल्टी सीधी हरकतें करे, वो मूर्ख में आता है, उसको हम फुलिश कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, फुलिश कह सकते हैं। 172 वर्ड है आपका फ्री टेंट। फ्री टेंट मतलब डरा हुआ, किसी चीज़ से डरा हुआ। अब डरे हुए के लिए तो आप फियर भी यूज़ कर सकते हैं, पर आपको ये देखना है कि आपको फियर कब यूज़ करना है, फ्री टेंटेड आपको कब यूज़ करना है, इस चीज़ को आपको फोकस रखना है। अब ये नहीं है कि फियर का मतलब भी डरना हुआ, फ्री टेंटेड का डरना हुआ, लेकिन इसके दोनों के यूज़ आपके अलग अलग है, वो आपको किसी दिन किसी और टॉपिक में समझा देंगे, फिलहाल के लिए अभी इतना ही। 173 वर्ड देख लीजिए क्या है, हेल्पलेस। हेल्पलेस को असहाय भी बोल सकते हैं, मजबूर भी बोल सकते हैं। हेल्पलेस मतलब जब कोई किसी की मदद नहीं कर पाता, वो असहाय हो जाता है या मजबूर हो जाता है, ठीक है, तो उसके लिए आपकी हिंदी हो जाती है असहाय या मजबूर। आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड।
तो नेक्स्ट वर्ड है आपका होमलेस। होमलेस मतलब बेघर या जिसके पास कोई घर नहीं है। होमलेस मतलब जिसके पास कोई घर नहीं है या बेघर। 175 वर्ड है आपका हंग्री। हंग्री का मतलब होता है भूखा। भूखा मतलब हंग्री। आहत का मतलब होता है हर्ट। अब हर्ट के भी दो मीनिंग है। हर्ट को हम आहत भी बोल सकते हैं या किसी को कोई चीज़ बुरी लगती है तब वो हर्ट हो जाता है, किसी को चोट लगती है तब वो हर्ट हो जाता है। तो हर्ट के लिए भी आपके जो यूज़ करने के तरीके हैं वो सारे तरीके अलग अलग हैं। तो उसको हमें बस ये सोचना होता है कि आपको हर्ट का यूज़ कब और कैसे यूज़ करना है, क्योंकि आहत अगर बोले तो भी हर्ट मतलब है, और किसी को बुरा लगा तो भी हर्ट हुआ, किसी को चोट लगी तब भी वो हर्ट हुआ। तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है कि हमें हर्ट का यूज़ कब कब करना है, ठीक है। अब वहीं पे और बात करें पेन, पेन का मतलब दर्द होता है, और जब हमें कोई चोट लग जाती है तो आपको वहाँ पे पेन भी यूज़ करना पड़ जाता है। तो आपको ये समझना है कि बस हमें कैसे यूज़ करना है, किस सेंटेंस को, किस वर्ड को किस सिचुएशन में यूज़ करना है, आपको बस इतना सा समझना है, वो हम देखेंगे आगे। 177 वर्ड है आपका इल। इल का मतलब होता है बीमार। अब इल का मतलब भी बीमार होता है, सिक का मतलब भी बीमार ही होता है, ठीक है। इल का मतलब क्या होता है? बीमार। अब यहाँ पे जेलस का मतलब ईर्ष्या होता है। अभी आपने देखा था कि ईर्ष्या के लिए कुछ और वर्ड भी यूज़ किया गया था, और ईर्ष्या के लिए आपको जेलस वर्ड भी यूज़ किया, मतलब किसी से चिढ़ना या चिढ़ना या उससे बदतमीजी से बात करना, वो भी एक तरीके का ईर्ष्या का दिखाई देता है कि जब किसी से किसी को चिड़न होती है तो ही वो उससे ईर्ष्या से बात करता है या उसको देखना पसंद नहीं करता, तो वो चीज़ उसको जेलस होती है, मतलब उस जगह पे वो जेलस होता है। तो इस जेलस का वर्ड आपको आई होप समझ में आ रहा होगा कि किस सिचुएशन में यूज, यूज़ करना है। नेक्स्ट वर्ड है आपका लोनली। लोनली का मतलब होता है अकेला। लोनली मतलब अकेला। 180 वर्ड है आपका मिस्टीरियस, रहस्यमय। रहस्यमय मतलब मिस्टीरियस मतलब होता है रहस्यमय, जो चीज़ें छिपी हुई हो, दुनिया के सामने ना आई हो, किसी के सामने ना आई हो, तो उस चीज़ को आपको मिस्टीरियस कहना है। क्या कहना है? मिस्टीरियस मतलब रहस्यमय या गुप्त में कह सकते हैं। गुप्त का मतलब भी होता है छिपना या छिपाना। गुप्त का मतलब भी क्या होता है? छिपना या छुपाना। और रहस्यमय का मतलब तो होता ही है छिपा हुआ, जो चीज़ हमने कभी और रहस्य खोज करी हो, रहस्यमय चीज़ों की खोज करी हो, ठीक है, तो वो छुपी हुई थी, उनकी हमने खोज कर ली है, तो वो पहले क्या थी? मिस्टीरियस थी, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देख लीजिए क्या है, नर्वस। नर्वस मतलब घबराया हुआ। अब ये नहीं है कि नर्वस मतलब घबराया हुआ तो किसी से डर है तभी वो घबरा रहा है, नहीं, नर्वस कभी भी हो सकता है इंसान, जैसे कि किसी का उसका फंक्शन है या उसको कोई स्पीच देनी है तो वो नर्वस हो सकता है, किसी का डांस फंक्शन है तो वो नर्वस हो सकता है, तो उस जगह पे आपको नर्वस का वर्ड यूज़ करना है। लेकिन वहाँ पे ये मतलब नहीं होता कि उसका घबराया हुआ है या डरा हुआ है, नहीं, नर्वस का मतलब नॉर्मली नर्वस हो सकता है इंसान। तो ये थे आपके नेक्स्ट वर्ड, तो ये थे आपके one to one hundred eighty one word. I hope आपको यहाँ तक के वर्ड क्लियर हो गए होंगे। क्लियर हुए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वर्ड। स्टूडेंट्स तो देख लीजिए 182 वर्ड क्या है आपका, स्कैरी। स्कैरी मतलब होता है डरावना। स्कैरी, स्कैरी का मतलब होता है डरावना। 183 वर्ड है आपका सेल्फिश। सेल्फिश को आप सेल्फिश भी कह सकते हैं या आप स्वार्थी भी कह सकते हैं। सेल्फिश भी कह सकते हैं और स्वार्थी भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? स्वार्थी कह सकते हैं। ठीक है, सेल्फिश का ये दो मतलब होते हैं। सेल्फिश को आप सेल्फिश भी कह सकते हैं, स्वार्थी भी कह सकते हैं। वहीं पे आपका नेक्स्ट वर्ड है 184। 184 वर्ड आपको देख लीजिए क्या है, S O R E sore. Sore का मतलब होता है घाव। सोर, सोर का मतलब होता है घाव। अब यहाँ पे आपका नेक्स्ट वर्ड है 185 टेंस। टेंस मतलब होता है तनावग्रस्त। टेंस मतलब होता है तनावग्रस्त। अब यहाँ पे ये नहीं है कि वो टेंस, वो प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर वाला टेंस, नो, टेंस मतलब टेंशन वाला टेंस है यहाँ पे। तो टेंस का मतलब होता है तनावग्रस्त, मतलब किसी चीज़ की टेंशन लेना या चिंता करना। वहीं पे आपका देख लीजिए 186 वर्ड है आपका टेरिबल। टेरिबल का मतलब होता है भयानक। टेरिबल, टेरिबल का मतलब होता है भयानक। नेक्स्ट वर्ड है आपका 187 थॉटलेस, अल्हड़, मतलब किसी को बात करने की तमीज़ नहीं है, कुछ भी किसी भी समय कुछ भी बोल देना, वो थॉटलेस है, मतलब स्पीचलेस है, मतलब उसे कुछ बोलना नहीं है बट उसको मतलब उस जगह पे उसको कुछ बोलना मकसद नहीं है बट फिर भी वो उस जगह पे बोलेगा तो उस चीज़ को अल्हड़ बोलते हैं। वो इंसान अल्हड़ है मतलब थॉटलेस है, उसको कुछ बोलना नहीं आता पर फिर भी वो बोलेगा, तो आप उस जगह पे आपको थॉटलेस का यूज़ करना है। वहीं आपका 189 वर्ड है टायर्ड। टायर्ड का मतलब होता है थका हुआ। टायर्ड, टायर्ड का मतलब होता है थका हुआ। आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है। नेक्स्ट वर्ड है आपका ट्रबल्ड। 189 वर्ड है आपका ट्रबल्ड मतलब परेशान। ट्रबल मतलब परेशान। और 191 है आपका अपसेट, परेशान। ट्रबल्ड का मतलब भी परेशान है, अपसेट का मतलब भी परेशान है। अपटाइट का मतलब होता है अपटाइट। 191 है अपटाइट, अपटाइट का मतलब भी है अपटाइट। 192 वर्ड है आपका विक्ड मतलब दुष्ट, मतलब या बदतमीज कह सकते हैं, किसी को शरार, बार बार उस चीज़ को शरारत कर रहा है तो उस जगह पे आप विक्ड मतलब दुष्ट का यूज़ कर सकते हैं। आइए अब यूज़ करते हैं ऐसे वर्ड जब आपको अच्छा महसूस होता है, मतलब फील गुड होता है, अच्छा महसूस होता है, तो उस समय पर आप लोग कैसे कैसे वर्ड यूज़ करते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। तो देख लीजिए आपका 193 वर्ड है अग्रीएबल।
अग्रीएबल मतलब सहमत, किसी चीज़ से सहमत हो जाना। 194 वर्ड है आपका ब्रेव मतलब बहादुर, ब्रेव मतलब बहादुर। 195 वर्ड है आपका चार्मिंग मतलब आकर्षक, चार्मिंग मतलब आकर्षक, किसी चीज़ को आकर्षक करना, मतलब इंसान भी चार्मिंग हो सकता है, कोई सब्जेक्ट या कोई एसेट्स भी आपका चार्मिंग हो सकता है जिसको आप लेने के लिए आकर्षित हो जाएं, वो आकर्षक कर, कर रहा है आपको। वैसे तो फिलहाल चार्मिंग का यूज़ बॉयज़ के लिए कह सकते हैं, ठीक है, और वैसे नहीं कह सकते हैं आप। एसेट्स के लिए आपको बाकायदा देखना पड़ेगा कि आपको किस समय पे यूज़ करना है चार्मिंग का। तो चार्मिंग का मतलब होता है आकर्षक। आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है आपका चेयरफुल। चेयरफुल का हिंदी मतलब है हंसमुख। चेयरफुल, चेयरफुल का हिंदी मतलब है हंसमुख। 197 वर्ड है आपका कंफर्टेबल, आरामदायक। कंफर्टेबल आरामदायक मतलब किसी चीज़ में आपको कंफर्टेबल हो रहा हो, आरामदायक महसूस हो रहा हो, परेशानी ना हो रही हो, तो वहाँ पे आप लोगों को कंफर्टेबल का यूज़ कर लेना है। अब बात करते हैं कोऑपरेटिव की। कोऑपरेटिव मतलब सहयोगी, कोऑपरेटिव सहयोगी मतलब कि हर चीज़ में मदद कर देना, वो कोऑपरेटिव होता है। या अपने काम को लेके कोऑपरेटिव होना, मतलब हमें इस चीज़ को काम करना है तो करना है, अपने साथियों के साथ कोऑपरेटिव मतलब सहयोगी पार्टी बनना है तो बनना है, ठीक है। 199 वर्ड है आपका करेजियस मतलब साहसी, करेजियस मतलब साहसी। 200 वर्ड है आपका डिलाइटफुल, रमणीय। डिलाइटफुल का मतलब होता है रमणीय। 201 वर्ड है आपका एगर मतलब आतुर। एगर, एगर का मतलब होता है आतुर, आतुर होता है, ठीक है। एगर का मतलब क्या होता है? आतुर। वन टू हंड्रेड टू वर्ड है आपका इलेटेड, उत्तेजित होना। इलेटेड मतलब उत्तेजित। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है आपका एनचेंटिंग, अद्भुत। एनचेंटिंग अद्भुत। 204 वर्ड है आपका एंथोसेटिक, उत्साही। एंथोसेटिक उत्साही। 205 वर्ड है आपका एक्साइटेड, उत्साहित। ये था आपका उत्साही, ये वर्ड है आपका उत्साहित। 206 वर्ड है आपका फेयर। फेयर मतलब होता है गोरा, और फेयर का मतलब एक यहाँ पे इंसाफ के लिए भी, मतलब फेयर करना, दूसरों के साथ भी फेयर करना, अनफेयर ना करना, मतलब भेदभाव ना करना। जब भी हमें किसी के साथ दो हिस्सों में कोई चीज़ बांटनी है तो आपको फेयर करना है, वहाँ पे आपको फेयर वर्ड का यूज़ भी करना है। 207 वर्ड है आपका फेथफुल। फेथफुल का मतलब हो जाता है वफादार। फेथफुल, फेथफुल का मतलब हो जाता है वफादार। 208 वर्ड है आपका फैंटेस्टिक। फैंटेस्टिक की हिंदी हो जाती है ज़बरदस्त। फैंटेस्टिक, फैंटेस्टिक की हिंदी क्या हो जाती है? ज़बरदस्त। 209 वर्ड है आपका फाइन। फाइन का हिंदी हो जाती है अच्छी। फाइन, फाइन की हिंदी हो जाती है अच्छी। आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड फ्रेंडली। 210 वर्ड है आपका फ्रेंडली मतलब दोस्ताना। अगर हम बात करें फ्रेंड, फ्रेंड का मतलब तो दोस्त होगा, हमने यहाँ पे एल वाई लगा दिया मतलब फ्रेंडली कर दिया, तो फ्रेंडली के लिए आपको दोस्त की जगह आपको दोस्ताना यूज करना है। 211 वर्ड है आपका फनी। फनी की हिंदी हो जाती है मज़ेदार।
फनी, फनी की हिंदी हो जाती है मज़ेदार। 212 वर्ड है आपका जेंटल, जेंटल मतलब कोमल। यहाँ पे आपका जेंटल की हिंदी जो है वो कोमल है, ठीक है। 213 वर्ड देख लीजिए क्या है, गल ग्लोरियस, यश, यशस्वी, ग्लोरियस यशस्वी। 214 वर्ड है आपका गुड, गुड का मतलब हो जाता है अच्छा, गुड, गुड का मतलब हो जाता है अच्छा। 215 वर्ड है आपका हैप्पी, हैप्पी की हिंदी हो जाती है खुश, हैप्पी, हैप्पी की हिंदी हो जाती है खुश। 216 वर्ड है आपका हेल्दी, हेल्दी का मतलब हो जाता है स्वस्थ, हेल्दी, हेल्दी का मतलब हो जाता है स्वस्थ। आइए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड 217 वर्ड क्या है आपका। तो आइए स्टूडेंट नेक्स्ट वर्ड देख लीजिए 217 वर्ड क्या है, हेल्पफुल मददगार, हेल्पफुल मददगार। 218, 218 वर्ड है आपका जॉली मतलब विनोदी, जॉली, जॉली का मतलब होता है विनोदी। 219 वर्ड है आपका जॉयस आनंदित, जॉयस आनंदित। 220 वर्ड है आपका काइंड, काइंड का मतलब हो जाता है दयालु, काइंड, काइंड का मतलब हो जाता है दयालु। 221 वर्ड है आपका लीवली जीवंत, लीवली जीवंत। 222 वर्ड है आपका लवली प्यारा, लवली प्यारा। 223 वर्ड है ओबिडेंट मतलब आज्ञाकारी, ओबिडेंट आज्ञाकारी। 224 वर्ड है आपका परफेक्ट मतलब उत्तम, परफेक्ट उत्तम। और है नेक्स्ट वर्ड है आपका 225 प्लीसेंट सुखद, प्लीसेंट सुखद। 226 वर्ड है प्राउड मतलब गर्व, प्राउड मतलब गर्व। 227 वर्ड है आपका विक्टीरियस विजयी, विक्टीरियस विजयी। यहाँ पे आपका 229 वर्ड है वंडरफुल, वंडरफुल की स्पेलिंग हो जाती है आपकी two hundred, two hundred twenty eight की स्पेलिंग हो जाती है वंडरफुल। यहाँ पे आपका बाय मिस्टेक हो चुका है, थोड़ा सा ये टाइप हो गया बाय मिस्टेक, आपको ध्यान नहीं देना है, वंडरफुल पे ध्यान देना। वंडरफुल की हिंदी हो जाती है आश्चर्यजनक, क्या हो जाती है आश्चर्यजनक। 229 वर्ड है आपका अलाइव मतलब जीवित। और यहाँ से पहले ये देख लें कि ये किस सिचुएशन में यूज़ होते हैं। ये यूज़ होते हैं आपके कंडीशन की फॉर्म में, मतलब जहाँ पे आपको शर्त रखी गई हो, कंडीशन स्थिति के लिए भी कह सकते हैं, शर्त के लिए भी कह सकते हैं। तो कंडीशन वैसे तो इस, शर्त के लिए ज़्यादा रखी जाती है कि अगर किसी कंडीशन में आपको किस तरीके से कंडीशन रखी गई है तो आपको उस जगह पे किस टाइप के वर्ड यूज़ करना है, ठीक है। आइए देख लीजिए नेक्स्ट वर्ड है 229 वर्ड है अलाइव जीवित। 230 वर्ड है ब्रेनी बुद्धिमान, ब्रेनी बुद्धिमान। नेक्स्ट वर्ड है आपका 231 वर्ड है आपका बिजी, बिजी का मतलब होता है व्यस्त, बिजी, बिजी का मतलब होता है व्यस्त। 232 का मतलब होता है चेयरफुल सावधान, 232 का मतलब होता है चेयरफुल सावधान। 233 का मतलब होता है कर्टियस, सावधान। कर्टियस का मतलब भी हो जाता है आपका सावधान। 234 का मतलब है क्लेवर चतुर, क्लेवर चतुर। 235 का मतलब है आपका वरिड मतलब चिंतित, वरिड वरिड का मतलब हो जाता है चिंतित। 236 का मतलब होता है क्रेजी, क्रेजी पागल, पागल। क्रेजी का मतलब होता है पागल। 237 का मतलब है क्यूरियस मतलब जिज्ञासु, क्यूरियस जिज्ञासु। 238 का मतलब है डेड मतलब मृत, डेड डेड का मतलब हो जाता है मृत। 239 का मतलब देख लीजिए, 239 वर्ड क्या है देख लीजिए। डिफरेंट, डिफरेंट का मतलब हो जाता है अलग, डिफरेंट मतलब अलग। 240 वर्ड है आपका डिफिकल्ट कठिन, डिफिकल्ट कठिन। 241 है आपका, 241 वर्ड है आपका डाउटफुल संदिग्ध, डाउटफुल संदिग्ध, क्या हो जाता है संदिग्ध। 242 का मतलब है इजी, मतलब 242 वर्ड है आपका इजी, इजी नहीं है एसे, एसे का मतलब हो जाता है निबंध, एसे, एसे का मतलब हो जाता है निबंध। नेक्स्ट वर्ड है आपका 243 वर्ड है फेमस प्रसिद्ध, फेमस की हिंदी क्या हो जाती है प्रसिद्ध। और नेक्स्ट वर्ड है आपका 244 हेल्पफुल, हेल्पफुल का मतलब होता है मददगार, हेल्पफुल मददगार। और 245 है हेल्पलेस असहाय, हेल्पलेस असहाय। अब आप लोग यही कहेंगे कि ये वर्ड तो रिपीट हो रहे हैं, बट वो किसी और सिचुएशन में यूज़ हो रहे थे, या आपके कंडीशन के सिचुएशन में यूज़ हो रहे हैं, तो इसलिए हमने आप पे यहाँ पे इन वर्डों का रिपीटेशन किया है कि आपको कंडीशन में भी इस टाइप के वर्ड्स को वर्ड्स को यूज़ करना है। देख लीजिए नेक्स्ट वर्ड कौन सा है आपका कंडीशन का। कंडीशन का नेक्स्ट वर्ड है आपका इंपॉर्टेंट। 246 वर्ड है इंपॉर्टेंट मतलब महत्वपूर्ण। 247 वर्ड है इम्पॉसिबल असंभव, इम्पॉसिबल असंभव। 248 वर्ड है आपका इनोसेंट मासूम, इनोसेंट मासूम। 249 वर्ड है आपका आउटस्टैंडिंग असाधारण, आउटस्टैंडिंग असाधारण। 250 वर्ड है आपका पुअर गरीब, पुअर गरीब। तो ये थे आज के हमारे 250 वर्ड। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस टाइप के वीडियो आते रहे। और फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए ताकि उन, उनको भी इस टाइप के वीडियो देखने को मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो ये वीडियो अब हमारा यहीं पे ख़त्म होता है।